पहले के ज़माने में क्या होता था, अगर कोई लड़ाई झगड़ा कोई फसाद हो गया तो लोग आपस में ही सुलझा लेते थे। आपस में ही बातचीत में, गांव में पंच होते हैं, घर में बड़े बुजुर्ग होते हैं, उनके सामने अपनी बात रखते थे और आपस में ही बातें सुलझ जाती थी। लेकिन अब तो ऐसा हो गया है, ज़रा सी कोई बात हो गई, किसी ज़रा सी ऊंच नीच हो गई, लोग पहुंच जाते हैं कोर्ट कचहरी। और कोर्ट कचहरी का मामला ऐसा है, एक बार जो फंस गया तो बस उसमें धंसता ही चला गया। आइए आपको सुनाते हैं ये कुछ पंक्तियाँ जो लिखी हैं U s gadpayle इन्होंने। कोर्ट कचहरी, कोर्ट कचहरी झगड़ालू दुनियादारी, कोर्ट कचहरी झगड़ालू दुनियादारी, अपना ही खर्चा करो और मोल लो मगजमारी। जमी जमाई पूंजी निकल जाती बिना कुंजी, जमी जमाई पूंजी निकल जाती बिना कुंजी, फंसो और फसाओ अपने जीते जी। जंजाल बन जाता समझ लो जी, जंजाल बन जाता समझ लो जी, काम सब छोड़कर जी हुजूरी करो जी। तारीख पे तारीख चलते रहती, तारीख पे तारीख चलते रहती, उम्र पक्षकारों की बढ़ते ही रहती। कभी वकीलों का नहीं ठिकाना, कभी वकीलों का नहीं ठिकाना, कभी पक्षकारों का समय पे नहीं आना। वक्त बर्बाद होता रहता, इस कोर्ट से उस कोर्ट चलता रहता। अपील पे अपील होते रहती, अपील पे अपील होते रहती, यही फसाना बरसों चलता। न्याय हो जाता अन्याय, सच है, अगर देर से न्याय होता है तो उसे अन्याय ही कहा जाएगा। न्याय हो जाता अन्याय जब समय पर नहीं मिलता न्याय। ठोकरें खाते घूम रहे हम जैसे असहाय। घूमता दिखता कानून, घूमता दिखता कानून इर्द गिर्द उनके, जिनका है रौब दाब नेता अफसर जिनके। घूमता दिखता कानून इर्द गिर्द उनके, जिनका है रौब दाब नेता अफसर जिनके। रहम नहीं करता कानून पास ना हो पैसे, रहम नहीं करता कानून पास ना हो पैसे, बदल जाता है कानून जिनके पास हो पैसे। फिर भी सत्य बचा है, फिर भी सत्य बचा है समझदार लोगों से, कानून में न्याय बचा है ईमानदार लोगों से। समझदारों का काम नहीं, समझदारों का काम नहीं कोर्ट की सीढ़ी चढ़ना, पर अन्याय हुआ तो पीछे भी नहीं हटना, पर अन्याय हुआ तो पीछे भी नहीं हटना। हिम्मत और सबूरी से, लगन और सच्चाई से, हिम्मत और सबूरी से, लगन और सच्चाई से, हार नहीं होगी कभी, न्याय जीतेगा अन्याय से, और न्याय जीतेगा ज़रूर अन्याय से। ऐसे ही अच्छी अच्छी कविताएं सुनने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई कविता के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।